बीजेपी ने चौंकाने वाली पुरानी परंपरा को बरकरार रखते हुए मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में नए सीएम पदों के चेहरों का ऐलान कर दिया है। शिवराज सिंह चौहान, वसुंधरा राजे और रमन सिंह जैसे दिग्गज नेताओं को चुनने की बजाय पार्टी ने मोहन यादव, भजन लाल शर्मा और विष्णुदेव साय को मुख्यमंत्री के पद दिए हैं। बीजेपी ने सप्ताह भर से अधिक चले मंथन के बाद इन तीनों नामों पर मुहर लगाई। मध्य प्रदेश और राजस्थान में पार्टी ने दो दो डिप्टी सीएम भी बनाए हैं। बीजेपी के इन चुनावों को 2024 के लिए उसकी बड़ी रणनीति के तौर पर देखा जा रहा है। जानकारों का मानना है कि पार्टी ने इन पदों पर जो लोग चुने हैं, उसके ज़रिए जातिगत समीकरणों को भी साधने की कोशिश की है, ताकि विपक्ष जाति को लोकसभा चुनाव में हथियार की तरह इस्तेमाल न कर सके। इसके साथ ही ये अटल बिहारी वाजपेयी और लालकृष्ण आडवाणी के समय में चुने गए मुख्यमंत्रियों का दौर खत्म होने का भी संकेत देता है। हालाँकि चुनावों के पहले ही तीनों पूर्व मुख्यमंत्रियों को बीजेपी ने ये संकेत देने शुरू कर दिए थे कि अब नए चेहरों को ज़िम्मेदारी दी जाएगी। जानकारों का मानना है कि पार्टी ने इन राज्यों के विधानसभा चुनाव मुख्यमंत्रियों के नाम पर नहीं लड़ा, बल्कि सारा अभियान पीएम मोदी और उनकी गारंटियों पर केंद्रित रहा। दूसरा ये कि बीजेपी ने कई सांसदों को इन राज्यों का विधानसभा चुनाव लड़वाया और नतीजों के बाद जीतने वालों से इस्तीफा लिया। ऐसे में ये सवाल उठता है कि बड़े नेताओं को साइडलाइन कर उनकी जगह नए चेहरों पर दांव लगाकर भारतीय जनता पार्टी क्या हासिल करना चाहती है और इससे क्या संकेत देने की कोशिश की जा रही है।